आपको लग रहा हो कि सर आपकी इमेजिनेशन इतनी स्ट्रॉन्ग कैसे, आप इतनी फटाफट से कैसे कर पा रहे हो? बहुत सालों से टीच कर रहा हूँ, एक्सपीरियंस है और उसके बाद मैंने लेबर बहुत कर रखी है, ठीक है। आप भी लेबर करो, आपसे भी होना शुरू हो जाएगा। लिखो ना बार बार, अपने आप फिर इमेजिनेशन शुरू हो जाएँगी, ठीक है। तो माइंड में आप कैलकुलेशंस कब कर पाते हो? जब आपने कैलकुलेशन एक्चुअली में बहुत बार कर रखी है। टू प्लस टू फोर आप कभी नहीं भूलते, माइंड से सीधा करते हो। लेकिन मैं अगर आपको बहुत बड़े बड़े नंबर दे दूँ, six three five four plus में one one five six seven, ऐसे कुछ भी नंबर दे दूँ तो तुम कर थोड़ी पाओगे, तुम भूल भाल जाओगे। तो आप लिखोगे, एडिशन में लिखोगे, जो भी नंबर मैंने बोला मेरे को भी खुद भी याद नहीं है, वो नंबर लिखोगे और फिर प्लस का निशान लगाओगे, ऐड करोगे उनको और आंसर निकालोगे। तो टाइम ज़्यादा लग रहा है ना आपको, क्यों? क्योंकि आपने वो ऐसी बड़ी बड़ी कैलकुलेशन करी नहीं है। लेकिन अगर आपने कर रखी है तो बहुत जल्दी काम करोगे। किसी दुकानदार आदमी के पास जाना है ना, जो किराने वगैरह की दुकानें होती हैं, मैं तो जाता हूँ तो मैं देखता हूँ, अगर मैंने खुद दुकानदारी करी है, मैंने आपको बताया था एक साल मैं अपनी शॉप पे बैठा था फादर साहब के जाने के बाद 2010 में, 2010 की बात है, ये बहुत साल पहले की, लगभग 12 साल हो गए हैं। तो मेरी भी कैलकुलेशन बहुत अच्छी हो गई थी, तो वहीं से ही है ये सारा कुछ जो मेरे पास मेरा बिल्डअप हो रखा है, क्योंकि वहाँ पे फटाफट आते थे लोग, आते थे फटाफट कहते थे हमारे को ये चाहिए वो चाहिए एंड सो ऑन। तो कैलकुलेशन इतना थोड़ी टाइम होता था कि कैलकुलेटर उठाएँ और करें, फटाफट से माइंड से कैलकुलेशन करके हम बता देते थे कि ले अभी इतने पैसे दो, हो गया काम। ओके, तो भीड़ लगी रहती थी लोगों की, तो वही बात है, फिर वो माइंडसेट वैसा हो जाता है। तो आप किसी दुकानदार को बोलोगे ना कि ये दो नंबर है फटाफट ऐड कर दो, वो एक झटके में कर देगा आपको, उसको कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि सात दिन तो वो बैठा बैठा सामान बेचता है ना, उसके माइंड में सारे नंबर्स फिट हैं, वो मैपिंग करता है सिर्फ इतना स्पीड से। अब कोई बिल वो ऐड कर रहा होगा ना, ऐसे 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 बस लाइन पेन चलाता चला जाएगा, ऐसे ऐसे, ये देखो ऐसे ऐसे पेन चलाता जाएगा, नंबर माइंड में ऐड होते चले जा रहे हैं, यहाँ चार था या पाँच था या आठ था या नौ था या छः था या चार था, ऐसे। तो उसको अब देखो पाँच चार नौ, नौ और आठ करने में शायद तुम्हारे को दिक्कत आ सकती है, क्योंकि इतना माइंड में फिट नहीं है, उसके दिमाग में फिट है नौ और आठ सत्रह, सीधा सत्रह, सत्रह और नौ सीधा ऐसे ऐसे बढ़ाता चला जाता है, क्योंकि ये उसके दिमाग में बहुत ज्यादा बार उसने कर रखा है इतने सालों से। तो वही चीज है, तो माइंड से क्यों हो रहा है, इमेजिनेशन, इमेजिनेशन उसकी बहुत अच्छी हो चुकी है क्योंकि बार बार कर रहा है। तो यही चीज है, तुम भी बार बार इसको लिखो करो, सेल्स बनाओ चार चार की और लिखो, जिसको डाउट आ रहा है लेबर करो, करने के बाद शुरू हो जाएगा आपसे भी होना, ठीक है। जैसे मैं कर रहा था ऐसे आप भी फटाफट करोगे, eight eight double zero H और एट ट्रिपल एफ एच फटाफट कर जाओगे, ठीक है। चलो ठीक है, मैंने समझा दिया आपको। तो हर एक चीज के ना आ, मतलब लॉजिक ढूंढा करो पीछे, ऐसे मत बोला करो कि वो वो दुकानदार आदमी की कैलकुलेशन बड़ी स्ट्रांग होती है तो मतलब दिमाग बड़ा तेज चलता है उसका। अरे महाबकवास बात है, आगे से कभी भी ये मत सोचना कि उसका दिमाग तेज है और तुम्हारा दिमाग कमजोर है। दिमाग किसी का भी कमजोर और किसी का भी तेज नहीं होता। ऑफकोर्स अगर आपको कोई मेंटल प्रॉब्लम ना हो, है ना, of course you are not mentally ill, अगर आप होते तो बीटेक भी ना कर पा रहे होते, ठीक है। कोई मतलब मैं मेंटली रिटार्डेड लोगों की बात कर रहा हूँ, तो उनका तो जब है ही नहीं दिमाग तो फिर वो करेंगे क्या, उन बेचारे के तो सेल्स ही नहीं बने ना प्रॉपर, न्यूरॉन्स वगैरह बने ही नहीं है। तुम्हारे तो हैं, सब कुछ है, दिमाग तो है ना भाई, तो कोई दिक्कत नहीं है, सब कुछ ठीक है। The only thing is practice, आपने कितना प्रैक्टिस कर रखा है, कितनी मेहनत कर रखी है, कितना दिमाग को रगड़ रखा है, बस इस चीज पे डिपेंडेंट होता है और कुछ नहीं होता। ऐसे नहीं होता कि तुम्हारा दिमाग तेज है तुम्हारा दिमाग कम है, ऐसा कुछ नहीं है लाइफ में, मैं आपको सच बता रहा हूँ।
ठीक है? तो ये दिमाग से बिल्कुल वहम निकाल दो कि उस मेरे दोस्त का दिमाग बहुत तेज चलता है, मेरा दिमाग कम चलता है। उसका तेज इसलिए चलता है क्योंकि उसने प्रैक्टिस बहुत कर रखी है, उसने मगजमारी बहुत करी, दिमाग को बहुत चलाया है। तुमने चलाया नहीं है तो तभी तुम्हारा नहीं चल रहा। एज सिंपल एज that. ठीक है, तो अब चला लो, किसने मना किया? अब चला लो, करो ना। वो जल्दी जल्दी कर रहा है, मैं जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, तुम नहीं कर पा रहे तो क्यों डरते हो? लिखो, बनाओ, चार चार के सेल्स बनाओ, बार बार करो क्वेश्चंस, फिर तुम्हारा दिमाग चलना शुरू हो जाएगा। ठीक है, अब ये यही यही प्रॉब्लम एसक्यूएल में आती थी जब मैं पढ़ाता था ऑफलाइन क्लासेस में, बच्चे इमेजिन ही नहीं कर पाते थे। मैं टेबल्स की क्रॉस प्रोडक्ट कर देता था, वहाँ से आंसर बता देता था, क्वेरी लिख देता था, बच्चे सोच रहे हैं ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा है। लेकिन मैं क्यों लिख रहा था? क्योंकि बहुत सारे बच्चे थे जो मेरे साथ साथ समझ रहे होते थे, उनको क्लियर हो रहा होता था, तो उनकी स्पीड से साथ मैं साथ साथ करता चला जाता था। लेकिन कुछ कुछ होते थे स्टूडेंट्स, अब डेढ़ सौ बच्चों का बैच है तो मैं डेढ़ सौ के डेढ़ सौ पे तो ऑब्वियसली बात है नहीं कर पाऊँगा ना कंसंट्रेट। तो जो आगे आगे बैठे हैं, जो सब कर रहे हैं, साथ साथ कर रहे हैं, तो मैं भी साथ साथ उनको करवा रहा हूँ। लेकिन पीछे बैठे बच्चे जो कुछ कुछ जो नहीं कर पा रहे होते थे वो परेशान होते थे। मैं देख लेता था, पहचान लेता था, क्योंकि इतने सालों का मेरे को एक्सपीरियंस होता था, तो मैं उनको इंडिविजुअली पकड़ पकड़ के बुलाता था, हाँ भाई आओ बताओ मेरे को क्या दिक्कत लगी, क्यों नहीं समझ में आ रहा था तुम्हारे को क्लास में, मैंने तुम्हारे को देख लिया था, बताओ। तो मेरे को बताते थे। अब ऑब्वियस सी बात है, अगर उन वो, वो उनका दिमाग थोड़ा सा स्लो चल रहा है तो मैं इतना ज़्यादा स्लो हो जाऊँगा तो डेढ़ सौ बच्चों का तो बहुत नुकसान हो जाएगा, ऐसे तो सिलेबस भी ना कंप्लीट हो। तो मेरे को फिर ध्यान उनसे थोड़ा सा इग्नोर करना पड़ता था उनको, और बाद में मैं उनको आराम से समझाता था कि देखो भाई ऐसे हो रहा है, ऐसे हो रहा है, और तुम्हारे को दिक्कत लग रही है, लो डेटा टेबल्स बनाओ और उनका क्रॉस प्रोडक्ट करो और देखो क्या तुम्हारे सामने आता है, बार बार करोगे तो हो जाएगा। तो वही होता था, कई कई स्टूडेंट्स लगाते थे दिमाग, बार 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 करते रहते थे, और रिजल्ट ये निकलता था कि जब तीन चार क्लासें बीत जाती थी या बीच में एक दो दिन की छुट्टी आ गई, उन्होंने इतना हार्ड वर्क कर लिया उसमें, उसके बाद जब वो क्लास अटेंड करने के लिए आते थे तो मैं रियली मैं खुद अमेज हो जाता था देख करके कि यार ये तो इतनी तेज आंसर कर रहा है। कई कई बारी वो मेरे को भी पीछे छोड़ देते थे करने में। मैं इमेजिन कर रहा हूँ, उनको समझा रहा हूँ, है ना, जो बच्चे आगे बैठे थे, जो कर रहे होते थे काम फटाफट से कर रहे होते थे, उनसे पहले जो बच्चा मेरे से समझ के गया और जिसने लेबर करके आया है वो पहले कर देता था उनसे। तब अब बताओ क्या था भाई, वो जो शुरू शुरू में बैठे इतनी स्पीड से आंसर कर रहे थे, उससे ज्यादा पीछे वाले बच्चे आंसर करना शुरू कर दिए, तो क्या क्या था फिर उनका? ओनली थिंग वाज कि लेबर करके आए वो लोग, है ना। और वो जो शुरू में बैठे थे उन्होंने पहले बाकी चीजों में लेबर कर रखी थी, माइंड उनका चल रहा था, लेकिन उन्होंने मेहनत नहीं करी थी, वो पीछे रह गए, और जो दूसरे थे वो आगे निकल गए उनसे। इट्स ऑल अबाउट लेबर. तो एक बात हमेशा मेरी याद रखना, इस बात से फर्क नहीं पड़ता कि तुम फिलहाल कहाँ पे हो, इस बात से फर्क पड़ता है कि तुम कितनी स्पीड से चल रहे हो। बस उन्होंने पीछे वालों ने स्पीड पकड़ी, वो निकल गए आगे उनसे, जो पहले उनसे काफी आगे थे उनको उन्होंने पीछे छोड़ दिया। सिंपल बात है भाई, सिंपल फंडे है मैथ, मैथमेटिक्स में। आप देखते हो एक गाड़ी दस पचास किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल रही है, दूसरे दूसरे आदमी ने एक घंटे बाद शुरू करी, सौ की स्पीड पे चलेगा तो उसको पार नहीं कर जाता कि एप्टीट्यूड में आप क्वेश्चन नहीं करते ऐसे सॉल्व। तो वहाँ से एप्टीट्यूड से अपना दिमाग खोलो ना, तो इससे क्या फर्क पड़ रहा है, तुम तुम एक घंटे बाद चले, दो घंटे बाद चले, या एक साल बाद चले, या दो साल बाद चले, तुम चले तो हो, चले हो तो फिर जो आगे तुमसे निकला हुआ है उससे स्पीड ज्यादा बना लो ना अपने, तो तुम उसको पार कर ही जाओगे। It's as simple as that.
जब एप्टीट्यूड में क्वेश्चन करके आए हो, एक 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 बंदा 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे गाड़ी रन करनी शुरू करी और तुमने एक घंटे के बाद शुरू करी, ऐसे क्वेश्चन करते हो ना, एक घंटे के बाद तुमने गाड़ी चलानी शुरू करी, सौ किलोमीटर पर आवर की स्पीड पे चल रहे हो, तो तुम उसको कितनी देर में क्रॉस करोगे? बस it's as simple as that. मैंने कराए भी होंगे शायद ऐसे क्वेश्चन एप्टीट्यूड में, देखना मेरे को याद नहीं एग्जैक्टली, नहीं तो फिर मैं आगे कराऊंगा आपको, शायद टाइम एंड डिस्टेंस का टॉपिक होगा उसमें मैं कराऊंगा। मेरे शायद कुछ रिक्वेस्ट भी आई थी स्टूडेंट्स की कि टाइम एंड डिस्टेंस में क्वेश्चन कराओ, कराऊंगा मैं वो भी, ठीक है। तो चीज़ों को अप्लाई करना सीखो, ओके। तो इस बात से फर्क नहीं पड़ रहा कि तुम कहाँ पे हो, इस बात से फर्क पड़ेगा कितने स्पीड से चलते हो, ठीक है जी। चलो ठीक है, दो मिनट का मैंने टाइम ले लिया आपका, नो डाउट, बट uh, मैंने कोशिश करी आपको चीज़ें समझाने की, क्योंकि मेरे को पता है बहुत सारे बच्चों को दिक्कत आती है। ये सब मैं जो हैक्स लिखा करता था, ये मैं नहीं बता रहा, मेरा एक्सपीरियंस बता रहा है। ऑफलाइन क्लासेस में पढ़ाता था तो मैं हैक्स लिखता था तो मैं बड़ी जल्दी लिख जाता था, लेकिन कई कई स्टूडेंट तो पकड़ जाते थे, कई कई सोच में डूबे रहते थे, पता नहीं क्या कर दिया सर ने, मैंने कोई यहाँ पे मैजिक नहीं कर दिया, अभी कोई जादू नहीं चल रहा, ध्यान से देखो हो जाएगा तुमसे भी। चलो ठीक है, बढ़ रहा हूँ आगे, नोट डाउन कर लो।